हाँ, तो फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम लोग बिहार एसएससी के Previous year का जो प्रश्न पत्र है, जिसमें आप देख सकते हैं बिहार एसएससी अंकेक्षक यानी ऑडिटर भर्ती परीक्षा, ये जो परीक्षा हुई थी आपको 7 अक्टूबर 2012 में आयोजित कराई गई थी। ये भी जो था ग्रेजुएट स्तरीय परीक्षा थी, ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम था। इस बार भी आप जानते हैं कि बिहार एसएससी सीजीएल में जो है आपका सचिवालय सहायक के साथ लेखा परीक्षा का भी पोस्ट जो है इसमें जोड़ा गया है। तो यह जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट practice Set होगा। तो हम लोग देखते हैं कि बिहार एसएससी जो है अंकेक्षक ऑडिटर भर्ती परीक्षा में किस प्रकार के जीके और जीएस के प्रश्न जो है पूछा गया था। और हाँ, अभी तक आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर इन सारी पीडीएफ को जो है प्रतिदिन पोस्ट कर दिया जाता है। तो चलते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न को। तो आप देख सकते हैं प्रथम प्रश्न जो है, हड़प्पा सभ्यता के औजार और हथियार अधिकतर किसके बने होते थे? आप जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के जितने भी औजार और हथियार थे वो ताम्र, टीन तथा कांसे के बने हुए थे। तांबा, टीन और कांसे के बने हुए थे। उपनिषद को वेदांत के रूप में भी जाना जाता है, उनकी संख्या कितनी है? तो उनकी संख्या जो है 108 है। प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंत के समय जैन धर्म को ग्रहण किया था, उस शासक का नाम क्या था? तो उस शासक का जो नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जो थे अपने जीवन के अंतिम समय में जैन धर्म को स्वीकार किए थे। चलते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप देख सकते हैं, जैनियों के अनुसार जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? तो जैन धर्म के जो संस्थापक थे ऋषभदेव थे। सबसे प्राचीनतम गुरुकुल कौन है? तो तक्षशिला। सबसे प्राचीनतम गुरुकुल जो है तक्षशिला है, हालांकि वर्तमान में यह अभी इंडिया में नहीं है। कौन से मंदिर को काला शिवालय के नाम से मिला? तो सूर्य मंदिर को। सूर्य मंदिर को जो है काला शिवालय का नाम दिया गया है। बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? तो बंगाल का जो प्राचीन नाम था गौर। नेक्स्ट है कि नगर, द्रविड़ और बेसर तीन ये प्रमुख क्या है? तो ये तीन जो है प्रमुख भारतीय मंदिरों की जो है वास्तु शैली है। जो साउथ के जितने भी मंदिर हैं वे द्रविड़। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। भारत में सर्वप्रथम, भारत में सर्वप्रथम किसने यह सिद्धांत दिया कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है? तो आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने सर्वप्रथम यह थ्योरी दिया था कि पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। शेरशाह अच्छी तरह से अपनी प्रशासनिक कौशल के लिए प्रसिद्ध है, विशेष रूप से किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये भूमि राजस्व प्रणाली के लिए। शेरशाह का मकबरा जो है सासाराम में स्थित है। तो शेरशाह जो है अपने प्रशासनिक कौशल के लिए काफ़ी फेमस हुआ करते थे और विशेष रूप से ये भूमि राजस्व प्रणाली के क्षेत्र में इन्होंने अच्छा कार्य किया था।
बुलंद दरवाजा जो कि अकबर द्वारा निर्मित है वह किसकी विजय का प्रतीक है? तो अकबर जब गुजरात विजय किया था तो उसी के उपलक्ष्य में उन्होंने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है कि बीबी का मकबरा किसकी मकबरा है? बीबी की मकबरा जो है ये औरंगजेब की पत्नी का मकबरा है। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं, भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो पुर्तगाली थे। एक्चुअली हम कोशिश कर रहे हैं कि आपके जो एग्जाम 26 और 27 नवंबर तक होने वाले हैं उससे पहले जितने भी बिहार एसएससी द्वारा परीक्षाएँ ली गई है, उसके अलावा बिहार एसएससी के अलावा बीपीएससी, उसके अलावा जो बीपीएसएससी यानी बिहार की जितनी भी परीक्षाएँ विगत कुछ वर्षों में हुई है उन सारे प्रश्नों को हम लोग एनालिसिस कर लें ताकि जो भी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएं जिसमें अच्छे से अच्छे जो है आप मार्क्स ला सकें। नेक्स्ट प्रश्न है कि सती प्रथा को अवैध किसने घोषित किया था? तो Lord William Bentinck. Lord William Bentinck जो थे ये राजा राम मोहन राय के साथ मिलकर इन्होंने सती प्रथा को अवैध घोषित किया था। इसमें जो थे राजा राम मोहन राय का अहम योगदान भी था। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम भारतीय विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया? तो ये आपका जो है कोलकाता में खोला गया था, कलकत्ता में। नेक्स्ट है कि ब्रिटिश संसद, ब्रिटिश संसद का प्रथम भारतीय सदस्य कौन बना था? तो दादा भाई नौरोजी, जिन्हें वयोवृद्ध कहा जाता है। तो हमारा प्रयास है कि कम समय में अधिक से अधिक प्रश्नों का जो है हम लोग रिवीजन करें। एक्चुअली ये जितने भी सारे प्रश्न हैं ये परंपरागत प्रश्न हैं, इन सारे प्रश्नों को आप जानते हैं, बस केवल ओनली प्रैक्टिस के जरूरत है और इसी प्रैक्टिस। नेक्स्ट है कि किस आंदोलन में वंदे मातरम का नारा अपनाया गया था? तो 1905 के बंगाल विभाजन में, 1905 में जो है बंगाल विभाजन हुआ था, इसी के उपलक्ष्य में स्वदेशी आंदोलन भी मनाया गया था और विदेशी वस्तुओं को खास कर कर जो कपड़े इंग्लैंड से बनकर आते थे उसका बहिष्कार किया गया था। लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय के रूप में कार्य करने के लिए विशिष्ट निर्देश के साथ भारत आया था। तो भारतीय उपमहाद्वीप के किसी क्षेत्र को छोटे-छोटे विरोधी राज्य में विभाजन करना। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसने कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए मौलिक अधिकारों पर 1931 में संकल्प का मसौदा तैयार किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। किसे भारत क्रांति की मां के रूप में जाना जाता है? तो मैडम भीकाजी कामा को भारतीय क्रांति की मां के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस दिन होती है? तो 4 जुलाई को जो है पृथ्वी सूर्य से अपने अधिकतम दूरी पर होती है। नेक्स्ट है कि पृथ्वी की सतह पर खींचा गया सबसे बड़ा वृत्त कहाँ गुजरेगा? तो ये जो आपका गुजरेगा भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर गुजरेगा। नेक्स्ट है कि यदि दो स्थानों के समय में 2 घंटा 20 मिनट का अंतर हो तब उनके देशांतर में कितना अंतर होगा? तो 35 डिग्री का अंतर होगा। ध्रुवीय क्षेत्रों में अति तेज और बर्फीली ठंडी बहने वाली वायु को क्या कहते हैं? तो ध्रुवीय क्षेत्र में जो काफ़ी तेज और बर्फीली ठंडी हवाएं बहती है उसको ब्लिजार्ड्स के नाम से जाना जाता है। जिन वृक्षों की जड़ें कम गहरी होती है उनका किस जलवायु से संबंध होता है? तो भूमध्य रेखीय जलवायु। भूमध्य रेखीय जलवायु से जिन वृक्षों की संबंध होता है उनकी जड़ें जो होती है काफ़ी कम गहरी होती है। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, कहाँ तापमान साल भर 10 डिग्री सी से ऊपर पर वृद्धि नहीं करता? तो जो टुंड्रा जलवायु है, टुंड्रा क्षेत्र के जो प्रदेश हैं वहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो सालों भर तीन सौ पैंसठ दिन 10 डिग्री से ऊपर वृद्धि नहीं करता है। नेक्स्ट है कि पटागोनिया किस रेगिस्तान का उदाहरण है? तो मिडलेट्यूड रेगिस्तान का जो है उदाहरण है। कौन सा देश विश्व का प्रमुख कोयला उत्पादक देश है? तो चाइना जो है विश्व का प्रमुख कोयला उत्पादक देश है। पवन शक्ति का प्रमुख उपयोग कौन सा देश करता है? तो हॉलैंड करता है। नेक्स्ट है कि विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन है? तो विश्व की जो सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है एंडीज पर्वत श्रृंखला है। कौन सा एक सागर बिना तट के है? तो सारगैसो सागर जो है उसका कोई तट नहीं है। कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? तो कांगो नदी जो है भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है। विश्व का सबसे बड़ी खाड़ी, विश्व का सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो मैक्सिको की जो खाड़ी है विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है। विश्व का सबसे अधिक लंबा अंतर्देशीय जलमार्ग कौन है? तो मिसिसिपी नदी प्रणाली। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, 9 डिग्री चैनल जो है किसको अलग करती है? 9 डिग्री जो चैनल है लक्षद्वीप और मिनिकॉय को जो है अलग करती है। भारत में समुद्र तट को छूने वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो 10 राज्य जो है हमारे देश के वो समुद्री तटियों से टच करते हैं। डीजल के रेलवे इंजन कहाँ बनाए जाते हैं? तो वाराणसी में बनाए जाते हैं। डीएलडब्ल्यू। साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है। अभी वर्तमान में जितने भी भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है उनका संबंध किस खेल से है? ये आपके खास करके राष्ट्रमंडल खेल हुए, ओलंपिक खेल हुए। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, भारत का रेलवे नेटवर्क, भारत का जो रेलवे नेटवर्क है विश्व का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है। इसके संबंध कहाँ है? तो रूस, कनाडा और इससे बड़े जो है रूस हो गए, फिर यूएस हो गए, फिर कनाडा हो गए, उसके बाद जो है आपका इंडिया का आ गया। हालांकि अभी वर्तमान के दृष्टिकोण से एक बार इसको आप लोग चेक कर लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, शक संवत का प्रथम मास कौन होता है? तो शक संवत का जो प्रथम मास होता है चैत्र होता है। चैत्र जो है शक संवत का प्रथम मास होता है। भारत के संविधान का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया? तो एम एन रॉय के द्वारा भारतीय संविधान का सर्वप्रथम विचार दिया गया। सरकार के संसदीय रूप में राज्य की वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है? तो मंत्रिपरिषद जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा हो। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, शब्द सोशलिस्ट भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। तो ये आर्थिक और राजनीतिक स्थिति में असमानता को समाप्त करने के लिए सोशलिस्ट शब्द को जोड़ा गया था। कौन भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की कार्रवाई चला सकता है? तो संसद का कोई भी सदन, या निम्न सदन हो या उच्च सदन हो, यानी लोकसभा हो या राज्यसभा हो, कोई भी चला सकता है।
कौन राज्यसभा का सदस्य था जब वह पहली बार भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त हुआ था? तो इंदिरा गांधी। जब इंदिरा गांधी हमारे देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी थी तो उस समय वे राज्यसभा की ही मेंबर थी, लोकसभा की मेंबर उस समय नहीं हुआ करती थी। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे जी बी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर इनका पूरा नाम है। सार्वजनिक खाता समिति का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त होते हैं? तो ये लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा होते हैं। अभी वर्तमान में लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, ओम बिरला हैं। उच्च न्यायालय के जज न्यायाधीशों की संख्या कौन निर्धारित करता है? तो कितने उच्च न्यायालय में जज होंगे उनकी संख्या निर्धारित कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। अभी वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू हैं। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, देश में सुरक्षा प्रेस द्वारा मुद्रा नोट की प्रिंटिंग के लिए आवश्यक विशेष रूप से कागज जो है कहाँ उत्पादित किए जाते हैं? तो ये होशंगाबाद से। हमारे देश में जो नोट कागज बनते हैं जो नोट को छापने के लिए, उसका उत्पादन कहाँ होता है? तो होशंगाबाद में होता है। उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रूडेंशियल विश्व कप क्रिकेट जीतने के लिए भारतीय टीम द्वारा पराजित वेस्ट इंडीज टीम के कप्तान कौन थे? तो क्लाइव लॉयड थे। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का कार्यालय कहाँ है? तो ल्यूसाने में है। ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अंतर्राष्ट्रीय जो ओलंपिक समिति है उसका कार्यालय कहाँ है? तो ल्यूसाने में है। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ चौवन में आरंभ प्रथम भारत रत्न सम्मान किसे दिया गया था? तो ये जो है आपका डॉक्टर एस राधाकृष्णन यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था। नेक्स्ट है कि कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। भारत में वीरता के दो सर्वोच्च पुरस्कार कौन है? तो परमवीर चक्र और महावीर चक्र। बीसी रॉय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये जो है औषधि के क्षेत्र में बीसी रॉय पुरस्कार दिया जाता है। किस देश में आयकर की दर सर्वाधिक है? तो जापान में जो है आयकर की दर सर्वाधिक है। भारत में सबसे बड़ी जनजाति समुदाय कौन है? तो गोंड समुदाय जो है सबसे अधिक है। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं, डायनासोर का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? तो ये जो है मोन्टाना को जो है डायनासोर का कब्रिस्तान कहा जाता है। कौन सी गैस सूरज का प्रमुखतम है? तो हाइड्रोजन जो है ये सूरज में प्रमुखतम है। समुद्री जल वर्षा की जल के अपेक्षा अधिक खारा होता है, क्यों? समुद्री जल जो है ये वर्षा के जल के अपेक्षा अधिक खारापन होता है, उसमें नमक की मात्रा, लवणीय मात्रा अधिक होती है, क्यों? क्योंकि नदियाँ भूमि से लवण लाती है तथा समुद्र में मिला देती है। हम लोग देखते हैं कि जितने भी नदियाँ होती है सभी जाकर लास्ट में समुद्र में मिलती है और वहाँ पर अपने साथ जितने भी पृथ्वी से लवण बहा कर ले जाती है। इसी कारण समुद्र का जो जल है ये उसमें ज़्यादा लवण होता है और वर्षा का जो जल होता है सबसे शुद्ध होता है। नेक्स्ट हम लोग प्रश्न को देखते हैं, वह तत्व जो प्रकृति में नहीं मिलता परंतु इसे कृत्रिम रूप में भी बनाया जा सकता है उसे हम लोग प्लूटोनियम कहते हैं। प्लूटोनियम जो है ये प्रकृति में नहीं मिलता लेकिन इसे कृत्रिम रूप से बनाया जा सकता है। एड्स का जीवाणु वायरस किसके विकास को प्रभावित करता है? तो रक्त में जो टी सेल है, रक्त में जो टी सेल है उसको प्रभावित करता है, उसको बनने से रोकता है।
किस विटामिन को हार्मोन माना गया है? तो विटामिन डी जिसको हम लोग कैल्सीफेरल के नाम से भी जानते हैं, इसे हार्मोन माना गया है। नेक्स्ट है कि लाइफ लाइन एक्सप्रेस क्या है? तो ये जो है भारत में रेल परिचालन पर विश्व का प्रथम चिकित्सालय है, यानी चलती रेल में जो है एक प्रकार का हॉस्पिटल टाइप का है जिसे लाइफ लाइन एक्सप्रेस का नाम दिया गया है। सिलोन चंद्र ऑर्बिटर मिशन अभियान किस देश का है? तो ये जापान का है। सीमेंट का एक प्रमुख अवयव कौन है? तो चूना पत्थर या लाइमस्टोन। कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बना देता है? तो यकृत जो लीवर है ये फैट को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाता है। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, कुत्ता काटने से कौन सा रोग हो सकता है? तो जो कुत्ता के काटने से जो है रेबीज रोग होता है। आँख की पुतली आई बॉल, आँख की पुतली आई बॉल संकुचन के कारण एक दूरदृष्टि वाली आंख देख सकती है, तो दूर की वस्तु जिसे उत्तल लेंस का उपयोग करते हुए ठीक कर दिया गया। कौन सा एक पदार्थ गर्म करने पर सर्वाधिक फैलता है? तो ये जो वायु है, वायु को गर्म करने पर ये सर्वाधिक फैलता है। नेक्स्ट अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। तो ये लास्ट प्रश्न था। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि बिहार एसएससी द्वारा जो परीक्षा आयोजित कराई गई थी, जो ऑडिटर का एग्जाम था, जो ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम था, उसमें जितने भी आपके जीके और जीएस के प्रश्न पूछे गए थे, उन सारे प्रश्नों का जो है एनालिसिस हम लोग किए। और ये जितने भी प्रश्न हैं आपके आगामी बिहार एसएससी का जो सचिवालय सहायक परीक्षा है या कोई भी बिहार का एग्जाम है, आपके लिए जो है रामबाण सिद्ध होगा। तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।